Hello everyone, welcome to our channel. Guys, यहाँ पर हम आज बात करने वाले हैं UPPCL के recruitment notification के बारे में। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। ओके, शुरुआत करते हैं इस notification के बारे में, देखते हैं कि किस तरीके का पोस्ट रखा गया है। तो अगर आप यहाँ पर देख सकते हो कि Uttar Pradesh Power Corporation Limited के लिए technicianelectrical, ध्यान रखिएगा technicianelectrical में अगर हम बात करें तो यहाँ पे टेक्नीशियन के लिए, technicianelectrical के लिए, technicianelectrical के लिए आपका recruitment notification जारी किया गया है। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट रखे गए हैं 357, तीन सौ सत्तावन पोस्ट है, जिसमें से ओबीसी के लिए 241, एससी के लिए 187 और यहां पर देख सकते हो अनुसूचित जनजाति के लिए हम बात करें तो 17, आर्थिक रूप से कमजोर के लिए 89, मतलब अनारक्षित में 357, ओबीसी के लिए 241, अनुसूचित जाति 187, जनजाति 17 एंड ईडब्ल्यूएस के लिए 89। तो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट के बारे में अगर हम आपसे बात करें तो यहाँ पे 800 प्लस पोस्ट रखा गया, 800 प्लस पोस्ट का recruitment notification यहाँ पर जारी किया गया है। क्लियर? तो ये बात हो गई हमारी पोस्ट के बारे में। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर कि क्या है आपका नेक्स्ट क्राइटेरिया। नेक्स्ट क्राइटेरिया है आपका सिलेक्शन प्रोसीजर, जिसमें आपको सीबीटी के माध्यम से, ध्यान रखिएगा सीबीटी के माध्यम से मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। इसके अलावा अगर हम बात करें, इसके अलावा हम बात करें तो नेक्स्ट हमारा आता है pay scale. pay scale आपका रहेगा लेवल 4 का, सत्ताईस हजार दो सौ रुपए से सैलरी स्टार्ट होगी, सत्ताईस हजार दो सौ रुपए से सैलरी स्टार्ट होगी। इसके अलावा अलाउंसेस आपको कंपनी के नॉर्म्स के अकॉर्डिंग प्रोवाइड किए जाएंगे, ठीक है, ध्यान रखिएगा अलाउंस आपका कंपनी के नॉर्म्स के अकॉर्डिंग दिए जाएंगे। अब हम बात करेंगे एजुकेशनल qualification की, तो ध्यान रखिएगा एजुकेशनल qualification इनिशियली आपको टेंथ पास होना जरूरी है, टेंथ पास होना जरूरी है। और टेंथ पास होने के बाद या तो एनसीवीटी, ध्यान रखिएगा एनसीवीटी के द्वारा अगर आईटीआई हैं आप, आईटीआई हैं तभी अप्लाई कर सकते हैं। किसमें? इलेक्ट्रिशियन में, इलेक्ट्रिकल में, इलेक्ट्रिकल कौशल विकास के अंतर्गत विद्युत वितरण में, ठीक है। तो ये तीन क्राइटेरिया एनसीवीटी या फिर SCVT, state council of vocational training, इन दो चीजों से अगर आपने आईटीआई किया है रिलेवेंट ट्रेड में तभी आप यहां पे एलिजिबल हैं अप्लाई करने के। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। एज क्राइटेरिया ध्यान रखिएगा guys, age criteria, minimum age criteria यहाँ पे 18 इयर्स है और मैक्सिमम एज क्राइटेरिया रखा गया 40 इयर्स। उसके बाद आयु में अनुमान्य छूट की बात करूं तो नॉर्म्स के अकॉर्डिंग, कंपनी के रूल्स के अकॉर्डिंग और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के नॉर्म्स के अकॉर्डिंग यहाँ पे छूट प्रोवाइड किया जाएगा। चलिए आरक्षण के बारे में आपको यहाँ पर बता दिया गया है। नेक्स्ट जो सबसे इंपॉर्टेंट आता है हमारा आवेदन शुल्क के बारे में, तो ध्यान रखेंगे, ध्यान रखेंगे जितने भी जितने भी अनुसूचित जाति जनजाति श्रेणी के हैं और वो उत्तर प्रदेश के मूल निवासी हैं उनको ओनली 826 रुपीस पे करना है, 826 रुपए। इसके अलावा जितनी भी समस्त श्रेणियां हैं, कैटेगरीज हैं, इन सभी कैटेगरी को ग्यारह सौ अस्सी रुपया इंक्लूडिंग जीएसटी, इंक्लूडिंग जीएसटी ध्यान रखेंगे, इंक्लूडिंग जीएसटी पे करना है, इंक्लूडिंग जीएसटी फी पे करना है। अप्लाई कैसे करेंगे? तो अप्लाई करने के लिए uppcl.org की वेबसाइट पर जाकर के आप अप्लाई करेंगे। साथ ही साथ फी भी आपको वहीं पे सबमिट करना होगा। क्लियर? चलिए, यहां पर आपको बताया गया है कि अगर आपका मूल निवासी है यूपी का तो आप यूपी का मूल निवासी का यानी कि परमानेंट रेसिडेंस सर्टिफिकेट लगा सकते हैं, आप यहां पे कास्ट सर्टिफिकेट भी लगा सकते हैं। क्लियर? चलिए आगे यहां पर आपको सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में बताया गया है। तो सिलेक्शन प्रोसीजर जो होगा सीबीटी के आधार पर होगा, जिसका टाइम पीरियड होगा आपका तीन घंटे का। ठीक है, तीन घंटे में आपको रिटन एग्जाम होगा। दो पार्ट में डिवाइड होंगे, दो पेपर होंगे। प्रथम पेपर की अगर हम बात करूं फर्स्ट पेपर की, तो फर्स्ट पार्ट में आप देखेंगे एनआई लीट के द्वारा ट्रिपल सी स्तर का कंप्यूटर ज्ञान से संबंधित वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे, जिसके प्रश्न होंगे 50। ठीक है, 50 प्रश्न होंगे एक एक मार्क्स के, और वन फोर्थ यहां पर नेगेटिव रहेगा। सेकंड पार्ट की अगर मैं बात करूं तो सेकंड पार्ट में अगर आप देखेंगे तो कंप्यूटर के ज्ञान में जो भी आप यहां पर फर्स्ट पार्ट में जो आपका मार्क्स आएगा उसमें निर्धारण तो सेकंड पार्ट में एडिशन नहीं होगा, यानी फर्स्ट पार्ट का कंपलसरी आपका सिर्फ क्वालिफाइंग रहेगा और उसके मार्क्स में एडिशन नहीं होंगे। क्लियर है, मार्क्स उसके एडिशन नहीं होंगे। नेक्स्ट आता है सेकंड पार्ट, इसमें आपका रहेगा जनरल स्टडीज और रीजनिंग, इसके अलावा सामान्य हिंदी, सामान्य अंग्रेजी और आपके trade related subject. Total number of questions होंगे डेढ़ सौ, मार्क्स की अगर हम बात करें तो 200 का। ठीक है, 200 मार्क्स का टोटल यहां पर रहेगा। नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी आपके 200 होंगे, ध्यान रखेंगे आप, नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी आपके 200 होंगे, 200 क्वेश्चन होंगे 200 मार्क्स के। ठीक है, 200 मार्क्स के क्वेश्चन होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं हम यहाँ पर। चयन हेतु द्वितीय भाग की परीक्षा में मिनिमम 33.5% अंक आपको लाना जरूरी है, यानी ऐसा कोई भी कैंडिडेट जो 67 मार्क्स से कम लाता है तो वो यहाँ पे चयन प्रक्रिया से बाहर हो जाएगा, यहां मेंशन कर दिया गया है। परीक्षा स्थान की बात करूं, सेंटर की बात करूं तो लखनऊ, वाराणसी, मेरठ, आगरा, कानपुर शहर में होगी। और अगर कुछ चेंजेस होता है तो यहाँ पे कंपनी आपको ईमेल के माध्यम से नोटिफाई कर देगी। आवेदन करने के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन आपको यहाँ पे वेबसाइट दे दिया गया है। वीडियो जैसे ही चैनल पर अवेलेबल होगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ऑफिशियल वेबसाइट दे दी जाएगी। www.uppcl.org पे आप जाकर के apply online against advertisement number ten VCA 2022 technician electrical for the post of technician electrical पर क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हो। और how to apply पे क्लिक करने के बाद डिफरेंट डिफरेंट टाइप के डिफरेंट डिफरेंट टाइप के फील्ड्स आपको वहां पे कंप्लीट करने होंगे। उन सभी फील्ड में आपने इंफॉर्मेशन को इंफॉर्मेशन को फिल करने के बाद आप फर्दर प्रोसीड करेंगे और देन आप इस एप्लीकेशन को सबमिट करेंगे। क्लियर रहेगा। अब आती है बात कि हमारी important dates क्या है। तो गाइस ध्यान रखेंगे 27 नौ से, ध्यान रखेंगे ऑनलाइन आवेदन पत्र पूर्ण करने की तिथियां 27 नौ से, 27 सितंबर से ये स्टार्ट होगा और कब तक चलेगा, 19 अक्टूबर तक। आज है आपका, ध्यान देंगे यहां पर, आज डेट है आपका 19 सितंबर। ठीक है, 19 सितंबर, 27 सितंबर से आपका स्टार्ट होने वाला है इसका एप्लीकेशन प्रोसेस, तो ध्यान रखिएगा। एप्लीकेशन में ऑनलाइन शुल्क के बारे में बात करें तो 27 नौ से लेकर 19 दस तक का ही रखा गया है। स्टेट बैंक में अगर आप चलान चलान के द्वारा या डिमांड ड्राफ्ट के द्वारा करना चाहते हैं तो 27 नौ से 21 दस तक का डेट रखा हुआ है। संभावित तिथि टेंटेटिव एग्जाम डेट नवंबर 2022 का चतुर्थ सप्ताह, यानी लास्ट नवंबर में इसका एग्जाम का एक्सपेक्टेड डेट रखा गया है, टेंटेटिव डेट रखा गया है। क्लियर है? क्लियर है? तो गाइस ये है आपका UPPCL Technician Electrical के लिए recruitment notification का अपडेट। अगर आप सारी क्राइटेरियाज को पूरी करते हैं तो आप यहां पर अप्लाई कर सकते हैं। क्लियर है? चलिए मिलते हैं बहुत ही जल्द एक नेक्स्ट और नए अपडेट के साथ। बने रहिए चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। Thank you so much.